हेलो फ्रेंद्स इस सुनील का शेप और आजम बात करेंगे फिर क्विस इंडिविजन डूपलेक्स यानि एप डीडी एंड टाइम डिविजन डूपलेक्स यानि टी डीडी टी डीडी तो आकर क्या है यह चीज आए जानने की कोशिश करते हैं तो जैसा कि इसके नाम में लि सिस्टम होता है जहां आप अपने मैसेज अपनी गैल्फ्रेंड वाइफ्रेंड पीवी शेना मोना और यहां तक कि बाबू को भी बहुत वें कम्निकेट कर सकते हैं अभी सिस्टम के दो और बाई हैं आए उनसे भी मिलवा देते हैं आपको अच्छा है जो वीडियो देखी आपने इसमें अगर आपने नोटिस किया होगा कि वोकी टॉकी ढारी अंकल ने पहले तो एक बटन दबाया जिसे हम कहते हैं पुश्टो टॉक बटन यह इसलिए दबाया जाता है कि ताकि आप अपनी वोईस को ट्रांस्मिट कर सकें और ज सिस्टम जहां कम्यूकेशन स्रिफ एक तरफा ही होता है तो अब बात करते हैं फुल डूप्लेक सिस्टम के बारे में तो आई ये इसकी वीडियो भी दिखा ही देता हूं आपको अब ज्यादा हो रहा है चूडिया पहन लो तुम बेबी यू रिली वांट में त्यो अब यू जाके ना सूरच पर जयाता की फिल्म करो समझे जच चड़ आपना हो चूडियो और बिंदी बेज रही हो कल संत्राम के हाथ इसी को कहते हैं फूल डूपलेक सिस्टम यानि दोनों तरफ से पुल माब है हैं अब होता नहीं मुझे कुछ सेहन अब करूंगा मैं पूरी तरह से लंका देहन तो इसी को कहते हैं फूल डूपलेक सिस्टम यानि एकी टाइम भी आप बात भी कर सकते हो सुन भी सकते हो गा इसे में दिवाइड कर दिया गया है अगर मैं बात करूँ एक मात करी है एक दो प्यर्स पाइर होता है एक जूँज अगर इसमें ग fit यह जा रही है लिए नीचे यानि पूने से मुंबई की तरफ और दोनों के बीच में लगा हुआ है डिवाइडर आप इसे कंपेर किजिए अप्डीडी के कंसप्ट से जो गाड़ी जा रही है उपर यानि मुंबई से पूने की तरफ वो जा रही है आपके अपलिंग पाथ पर जो गाड़ी आ र बाई ही होता है अप्डीडी में तो आपका फंडा क्लियर हो गया होगा अप्डीडी का तो आगे बढ़ते हैं अप टीडीडी की तरफ तो अब बात करते हैं टीडीडी के बारे में जैसे कि आप इस इमेज में देख रहे हैं कि यहां कोई दो वे रोड नहीं है बाई और जो भी कुछ है, ये सारा कुछ इसी हॉल में है, वैसे ये किसी लोग सभा या राज सभा की सिटिंग अरेंजमेंट है, जा एक तरफ बीचेपी वाले बैटे हैं, तो दूसरी तरफ कॉंग्रेस वाले बैटे हैं, अगर आपने नोटिस कभी किया होगा, कि तो बीचेपी वाल जैसा कि महां डाउनलिंग अपलिंग था न, महां कुछ नहीं, यहां सारा कुछ एकी स्पेक्ट्रम भी यूज होता है, और उसी में पूरा डाउनलिंग अपलिंग भी यूज होता है, तो आपको बता दू कि जो अपना स्पेक्ट्रम है उसको टाइम में डिवाइड कर दे जैसे कि आप इस image में देख रहे हैं कि यहां हमारे पूरे के spectrum को time में divide कर दिया है यानि slots में divide कर दिया गया है अब इसमें से आपके इसमें के बाद भेशता है अगली वाली सिगनल को इस तरह से क्या हो जाता है अपलिंग का भी काम हो जाता है और डाउनलिंग का भी काम हो जाता है पर लैपिंग भी नहीं हो पाती है तो यह पूरे concept को कहते हैं टीडीडी का concept फ्रिक्वेंसी को time में divide कर दिया गया है इसमें दो सिगनल एक साथ नहीं जाते हैं जब अपलिंग की requirement जाता है डाउनलिंग की requirement होती है डाउनलिंग जाता है तो सिगनल एक साथ नहीं जाते हैं तो कहते हैं अब बात हो गई अब डीडीडी और टीडीडी के बारे में अब देखते हैं इसका advantage और disadvantage क्या होता है अगर मैं अब बात करू एक टिडिकी की में क्या हो रहा है कि एक तो डॉवर Mole haha presents हैद्rika बहुत महेंगा होता है यह से और हम वाम बात करें टीडिकी की तो सते अंदर में श्रील कुछ अलग आठीत है तो डूपलेक्सर की यूज नहीं होता है इसके वज़े से क्या होता जो मोबाइल की कोस्टिंग हो जाती है थोड़ी काम हो जाती है थोड़ा एडवांटेज एड़ीडी का अब हम बात करें एपडीडी में तो एपडीडी तो बैन एफिशेंट तो है नहीं क्योंकि आपने अलग कर दिया डाउनलिंग अलग कर दिया इसमें एक अच्छा है कि ओवर लैपिंग नहीं हो पाती क्योंकि दोनों अलग चैनल पर सिग्नेलिंग होती है तो यह थोड़ा टीडीडी का डिसे ड्वांटेज है इसरे पॉइंट की बात करो कि एप्डीडी में जो स्लॉर्स होत होते हैं कुछ अप्लिंग के लिए फिक्स होते हैं कुछ डाउनलिंग के लिए फिक्स होते हैं इसमें कुछ आप उपर नीचे नहीं कर सकते हैं लेकिन टीडीडी में आप ऐसा कर सकते हो टीडीडी में आप अपने रिक्वार्मेंट के हिसाब से डाउनलिंग के ज़्याद और डिसडवांटेज देट के लिए और मैंने आपको सारा कुछ दिखा भी दिया तब आपके दिमाग में कुछ कुछ नहीं है तो प्लीज यह नीचे कमेंट कर दिजिए अगर आपको यह वीडियो पसंद आया आपके कंसेप्ट क्लियर हो गए तो प्लीज इस वीडियो को ल कोबाइल पर आ जाए ताकि आप वीडियो देखना स्कार्ट कर दें तो मैं मिलता हूँ अपने नए वीडियो के साथ तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए and do whatever you want